आज हम लोग बलपीले पहाड़ों पर घूमने जाएंगे हाँ टीनू बहुत मज़ा आएगा चीनू टीनू केविन टपोरी तुम लोग गरम कपड़े भी ले लेना वहाँ पर बहुत थंड होगी ठीक है बाबा मैं थोड़ी देर में तुम्हारे घर पर तुम लोगों को लेने आऊगा बै बिडू बाबा अभी दग आए ले नहीं है लगता है बिडू बाबा घर पे सो गई ले टपोरी वो देखो बाबा आगए चलो चीनू टीनू केविन टपोरी जल्दी से अंदर बैठ जाओ हम लोग पहुँच गए आज रात हम लोग इस घर में रुकेंगे देख चीनू वहाँ पल कितने सारे बरफिले पहार है हाँ टीनू कल हम उस बरफिले पहार पर घूमने जाएंगे चलो अब रात बहुत हो गई है हम सब अंदर जाके सो जाते है टीनू टीनू क्या हुआ चीनू बाबा टीनू कहीं दिख नहीं रहा टीनू यहीं कहीं होगा चलो उसे ढूंडते है अरे यह तो बाबा है अब बिडू देख राक्षा सारे लाए बागो याजे चीनू केविन टपोरी यह ड्रेगन मेरा दोस्त है तुम लोगों को इससे डरने की कोई जरूरत नहीं है बाबा आप यहां क्या कर रहे हो ड्रेगन हम यहां घूमने आये है हमारे साथ एक टीनू नाम का लड़का भी था लेकिन वो कहीं खो गया है बाबा जरूर टीनू को चुडेल पकर के ले गई होगी चुडेल? कौन सी चुडेल? इस पहारों पे एक चुडेल रहती है जो यहां आने वाले हर इनसान को पकर के ले जाती है चलो बाबा आप लोग मुझ पे बैठ जाओ मैं आप लोगों को उस चुडेल के घर तक ले जाता हूँ देखो बाबा वो घर आ गया चुडेल मुझे मत मारो यह तो टीनू के रोने की आवाज है बिड़ो प्रुडेल मुझे जाता हूँ